नमस्कार दोस्तों, Satpuriya Classes में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं RRB NTPC 2024 के बारे में। आज हम इसमें बात करेंगे टोटल फॉर्म के बारे में, CBT 1 2019 की कट ऑफ यहाँ पे कितनी गई थी, डेंजर जोन के बारे में बात करेंगे। 15 सितंबर तक पहले दो दिन में कैंडिडेट द्वारा कितने रजिस्ट्रेशन किए गए हैं, RRB NTPC 2019 में CBT 1 की कट ऑफ कितनी गई थी, लेवल 5 और लेवल 6 की, सबसे सेफ और डेंजर जोन यहाँ पे कौन कौन सा रहने वाला है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे जोन की बात कर लेते हैं। अगर आप SSC GD 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे सबसे बेस्ट बुक यहाँ पे चक्षु प्रकाशन की होने वाली है। इसकी subject wise book SSC GD यहाँ पे REASONING, Maths, SAMANYA GYAN और Hindi अवेलेबल है। इस, इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है। इस बुक में यहाँ पे मैथ्स के सभी चैप्टर यहाँ पे सीरियल वाइज है और उनका यहाँ पे सॉल्यूशन भी। तो यहाँ पे चैप्टर वाइज अगर हम देखें तो यहाँ पे मैथ्स के सभी चैप्टर वाइज अवेलेबल है और यहाँ पे इसका जो सॉल्यूशन है इसका सॉल्यूशन भी यहाँ पे सीरियल वाइज दे रखा है। यहाँ पे कोलकाता जोन की बात करें तेरह सौ बयासी वैकेंसी है। यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ बावन टोटल रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं दो दिन में। और यहाँ पे जनरल की कट ऑफ पिछहत्तर के आसपास, ओबीसी सत्तर। ये CBT 1 2019 की कट ऑफ के बारे में बात कर रहा हूँ, लेवल 5 और लेवल 6 के बारे में। EWS पैंसठ, SC चौंसठ और ST चौवन के आसपास गई थी। मुंबई में आठ सौ सत्ताईस वैकेंसी है, तीन हज़ार आठ सौ बानवे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, सड़सठ यहाँ पे जनरल की कट ऑफ, OBC चौंसठ, EWS पचपन, फिफ्टी नाइन SC और ST इकतालीस। भुवनेश्वर में सात सौ अट्ठावन वैकेंसी है, अट्ठाईस सौ उनसठ टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं। जनरल की कट ऑफ जो गई थी दो हज़ार उन्नीस CBT 1 की चौहत्तर के आसपास, OBC अड़सठ, साठ EWS, सत्तावन यहाँ पे SC और पचास ST। Bilaspur में छः सौ उन्नीस, छः सौ उनचास वैकेंसी है, तीन हज़ार छिहत्तर रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं, इकहत्तर कट ऑफ गई थी जनरल की, छियासठ OBC, EWS अट्ठावन, SC पचपन और ST उनचास। गुवाहाटी में पाँच सौ सोलह वैकेंसी है, सत्रह सौ तिरसठ रजिस्ट्रेशन हुए हैं, बासठ यहाँ पे जनरल की cut off, fifty five OBC, EWS चालीस, SC की कट ऑफ बावन और इक्यावन यहाँ पे ST की। अहमदाबाद में पाँच सौ सोलह वैकेंसी है, अट्ठारह सौ छप्पन रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं, चौहत्तर कट ऑफ जनरल की, अड़सठ OBC, EWS चौंसठ, SC यहाँ पे पैंसठ और छप्पन यहाँ पे ST की कट ऑफ गई थी। बेंगलोर की बात करें, बेंगलोर में चार सौ छियानवे वैकेंसी है, पंद्रह सौ सैंतीस यहाँ पे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, जनरल की सतहत्तर, OBC बहत्तर, EWS अड़सठ, SC की यहाँ पे पैंसठ और ST की पचपन। सिकंदराबाद में चार सौ अठहत्तर वैकेंसी है, सोलह सौ उनतालीस टोटल रजिस्ट्रेशन हुए हैं, चौहत्तर जनरल, सिक्सटी नाइन यहाँ पे OBC, तिरसठ EWS, SC इकसठ और सत्तावन ST। Chennai में चार सौ छत्तीस वैकेंसी है, तेरह सौ पच्चीस रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं, छियासठ यहाँ पे जनरल, चौंसठ OBC, उनचास यहाँ पे EWS, छप्पन यहाँ पे ST, SC और इकतालीस यहाँ पे ST। Chandigarh board सबसे हाई जोन जाता है और कट ऑफ भी सबसे हाई जाती है यहाँ की, चार सौ दस वैकेंसी है, सत्रह सौ अठहत्तर यहाँ पे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं और यहाँ पे छिहत्तर जनरल की cut off, sixty nine OBC, EWS पैंसठ, पैंसठ यहाँ पे SC और फिफ्टी नाइन यहाँ पे एसटी। रांची में तीन सौ बाईस वैकेंसी है, बारह सौ अट्ठावन यहाँ पे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं अभी तक दो दिन में। छिहत्तर यहाँ पे जो कट ऑफ गई थी जनरल की, बहत्तर ओबीसी और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस साठ, बासठ यहाँ पे एससी और छप्पन यहाँ पे एसटी। प्रयागराज में देख लेते हैं, प्रयागराज की कट ऑफ सबसे हाई जाती है, चंडीगढ़, प्रयागराज और यहाँ पे जम्मू। दो सौ सत्ताईस यहाँ की वैकेंसी है, पंद्रह सौ छत्तीस फॉर्म अभी तक अप्लाई हुए हैं दो दिन में। सेवेंटी नाइन यहाँ पे जनरल की कट ऑफ, तिहत्तर ओबीसी, अड़सठ ईडब्ल्यूएस, पैंसठ यहाँ पे एससी और पचपन यहाँ पे एसटी। मालदा में एक सौ अट्ठानवे वैकेंसी है, बारह सौ अट्ठारह फॉर्म अप्लाई हुए हैं, जनरल छिहत्तर, यहाँ पे ओबीसी बहत्तर, सिक्सटी नाइन यहाँ पे ईडब्ल्यूएस, तिरसठ यहाँ पे एससी और फिफ्टी सिक्स यहाँ पे एसटी। तिरुवनंतपुरम में एक सौ चौहत्तर वैकेंसी है, नौ सौ आठ टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, सिक्सटी नाइन जनरल, तिरसठ यहाँ पे ओबीसी, चालीस यहाँ पे ईडब्ल्यूएस, एससी पचास और एसटी उनचास। भोपाल में एक सौ बावन, एक सौ पचपन वैकेंसी हैं, एक हज़ार बत्तीस यहाँ पे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, इकहत्तर जनरल, ओबीसी अड़सठ और ईडब्ल्यूएस अड़तालीस, साठ यहाँ पे एससी और इक्यावन यहाँ पे एसटी। जम्मू सबसे कट ऑफ हाई जाती है जम्मू की, एक सौ पैंतालीस यहाँ डेंजर जोन है, एक सौ पैंतालीस वैकेंसी पे एक हज़ार अट्ठानवे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, बहत्तर यहाँ पे जनरल, ओबीसी सत्तर, ईडब्ल्यूएस छियासठ, फिफ्टी नाइन यहाँ पे एससी, सत्तावन यहाँ पे एसटी। अब यहाँ पे अजमेर बोर्ड में देखें तो अजमेर में एक सौ बत्तीस वैकेंसी है और नौ सौ बानवे टोटल फॉर्म अभी तक अप्लाई हुए हैं। अस्सी यहाँ पे सबसे हाई कट ऑफ गई थी, अस्सी यहाँ पे जनरल की, सतहत्तर यहाँ पे ओबीसी, इकहत्तर ईडब्ल्यूएस, अड़सठ यहाँ पे एससी और इकहत्तर एसटी। गोरखपुर में एक सौ उनतीस वैकेंसी है, आठ सौ छिहत्तर टोटल फॉर्म अप्लाई है, चौंसठ जनरल, फिफ्टी फाइव ओबीसी, चवालीस यहाँ पे ईडब्ल्यूएस, बयालीस एससी और एसटी पैंतीस। पटना में एक सौ ग्यारह वैकेंसी है, नौ सौ अट्ठानवे टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, चौहत्तर यहाँ पे जनरल, ईडब्ल्यूएस इकहत्तर और अट्ठावन यहाँ पे ईडब्ल्यूएस, एससी पचपन और यहाँ पे साठ एसटी। सिलीगुड़ी में चालीस यहाँ पे वैकेंसी है, सात सौ पैंतालीस टोटल फॉर्म अप्लाई हुए हैं, पैंसठ यहाँ पे जनरल, यहाँ पे ओबीसी सत्तावन, ईडब्ल्यूएस चालीस और तिरपन एससी, एसटी चालीस। मुजफ्फरपुर में टोटल बारह वैकेंसी है, तीन सौ पाँच रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं। यहाँ पे जनरल की कट ऑफ बासठ पॉइंट सात और यहाँ पे फिफ्टी नाइन ओबीसी, यहाँ पे ईडब्ल्यूएस तिरालीस, एससी इक्यावन और यहाँ पे एसटी चालीस। अगर यहाँ पे टोटल फॉर्म की बात करें तो दो दिन में लगभग यहाँ पे बत्तीस हज़ार के फॉर्म आसपास डाले जा चुके हैं।